दोस्तों, आज तक आपने कई कहावतें सुनी होगी, एक फूटी कोड़ी भी नहीं मिलेगी, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए। आज हम पहुंचे थे हरियाणा के हिसार में। दोस्तों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि ये जो पुरानी करेंसी होती थी, फूटी कोड़ी, कोड़ी से दमड़ी, दमड़ी से धेला और पाई से पैसा, आखिर ये काम कैसे करते थे और ये होते कैसे थे।
भारत में जब पैसा चला ना, किस किस दौर से और किस किस नाम से आके अब तक पहुंचा है, वो इसके अंदर बताया गया है।
जी। जी सर।
जैसे इसमें पहले दिखाया गया फूटी कौड़ी।
जी।
फूटी कौड़ी पहले पता होना चाहिए ना आपको कौन सी। देखो ये फूटी कौड़ी है जी।
ये फूटी कोड़ी है सर।
हाँ जी, इस शुरू में प्राचीन टाइम में ये हमारे पैसे होते पैसे होते थे, इन्हीं से हमारा लेन देन होता था। जैसे अब पैसे से, अब रुपए से हो रहा है ना, पहले इनसे ही होता था।
हम्म।
पहले तो वस्तु का, हाँ, लेकिन उसके साथ के है ये, उसके साथ उसके बाद लगाओ, साथ में ये पैरेलल में चला धीरे धीरे, फिर इससे व्यापार होना शुरू हुआ।
वस्तु विनिमय प्रणाली, उसके बाद जी। जी। जी।
एक्चुअल में तो ये समुद्र समुद्र से मिलने वाली सीप ही है।
जी।
फूटी कौड़ी से तीन फूटी कौड़ी बराबर है, एक साबुत कौड़ी बनती थी। ये देखिए,
अच्छा अच्छा, मतलब तीन फूटी कोड़ियां और एक साबुत कोड़ी।
बिल्कुल,
दोस्तों, बड़े गजब की इंफॉर्मेशन है जो पहले आपने कभी कहीं नहीं सुनी होगी और ना ही कोई आपको बताएगा।
हाँ जी।
जी, तो सर ये हो गई फूटी कोड़ी से कोड़ी।
जी
जी सर, उसके बाद आता है कोड़ी से दमड़ी।
हाँ, देखो क्या होता है ना, दस कौड़ियों को मिला के ना, जैसे ये कौड़ी दस फुटी कौड़ी को, दस कौड़ी को मिला के फिर दमड़ी बनती थी।
जी। हाँ। अच्छा, दस साबुत कोड़ी को मिलाकर।
हाँ हाँ हाँ, ये रही दमड़ी।
सर दमड़ी मतलब?
अच्छा, ये अकबर की दाम है सर, अकबर के ये दाम कॉइन है, इसका आप है, एक आना है ये अकबर का, इसका आधा कर देंगे तो उसको दमड़ी हो जाएगी सर।
अच्छा अच्छा, अकबर के दाम। जी जी जी, वो कहा जाता है ना, चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए, वो ही बात है।
हाँ वही बात है। जी जी,
जी, ये देखिए दोस्तों, पाई है और इसके ऊपर लिखा हुआ है एक पाई, उर्दू में लिखा है और हिंदी में लिखा है।
ये एक पाई है। हाँ जी, इसके इस पे कहावत भी बनी हुई है ना, ये देखो, पाई पाई का हिसाब रखना या पाई पाई का हिसाब लूंगा या दूंगा, ये कहावतें बनी हुई है।
जी, पाई पाई का जी। जी। जी।
उस टाइम की सबसे छोटी करेंसी होती थी।
जी।
जब भी तो बोलते ना कि मैं एक एक रुपया लूंगा तेरे से, एक एक पाई ले लूंगा, मतलब कहने का भाव कुछ भी नहीं छोड़ने वाला तेरे से जो मेरे हिस्से में आने वाला है।
हाँ। जी।
ठीक है, उसके बाद
आ, सर ये आ, ये पाई किस धातु की बनी हुई होगी?
हाँ कॉपर की बनी हुई सर, ये कॉपर की बनी हुई है।
कॉपर की। जी।
जी जी। इसके बाद आता है आपका पैसा।
पैसा।
पैसा बोले पाइस, पाइस बोलते थे एक्चुअल में पाइस। ब्रिटिश काल से पहले पाइस भी चला और फिर अन्ना सीरीज भी चली।
आना सीरीज भी चली।
हाँ ये देखिए, ये पाइस होती है, एक बटा दो पाइस, इस इससे ऊपर भी होता था।
जी। हाँ हाँ।
ये अन्ना सीरीज बन गई फिर, ये आ, आ, एक आना है, ठीक है,
आना। हाँ। दोस्तों, आपने अक्सर सुना होगा चार आना, बारह आना, आठ आना, वो आज आप हकीकत में देखने भी वाले हैं।
ये भी एक आना है। नहीं नहीं नहीं, वो वो जो आप बोल रहे हैं ना, वो तो इंडिया पद्धति में था, लेकिन ब्रिटिश काल में वो नहीं था। जो मैं दिखा रहा हूँ ना, ये ब्रिटिश काल के दिखा रहा हूँ सर।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
हाँ, ये ब्रिटिश काल का एक आना है, ये सारे एक आना है।
एक आना है,
आठ आना भी दिखा रहा हूँ मैं आपको।
आठ आना।
बिल्कुल, ये आठ आना है।
ये देखिए दोस्तों, और इसी इसी करेंसी से सर पहले वो लगान वगैरह वसूला जाता था।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आठ आना प्लस आठ आना जोड़ दो तो एक रुपया बनता था।
हाँ, एक रुपया बन जाता था जी।
हाँ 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 तो ये आधा रुपया एक प्रकार से, लेकिन उस टाइम इनको आना सीरीज़ चलती थी तो आठ आना बोलते थे।
आठ आना बोलते थे,
यदि आप बोलेंगे तो उसको पचास पैसे बोलेंगे, है ना।
पचास पैसे बोलेंगे जी।
लेकिन ब्रिटिश काल का ये आधा एक रुपया था, बोले तो आठ आना था, क्योंकि वहां सोलह आने का एक रुपया बनता था।
आठ आना था जी। जी।
फिर आगे जब जैसे ही देश आजाद हुआ ना सर, फिर हमारे यहाँ एक पैसा, जैसे देख रहा, एक पैसा, तीन पैसा, दो पैसा, शुरू में तो अन्ना भी चला सर अपने यहाँ।
हाँ।
देखो ये आधा अन्ना दिखा रहा हूँ मैं।
जी। दोस्तों आप देख सकते हैं बड़े ही नायाब सिक्के हैं जो सर ने कलेक्शन करके रख रखे हैं। ये ना ही आपने पहले कभी देखे होंगे। अगर आप हकीकत में देखना चाहते हैं तो सर का ये पूरा म्यूजियम है जहां पर इन्होंने एक से एक नायाब चीजों का संग्रह करके रखा है। आप यहां विजिट करके देख सकते हैं और इनसे कुछ बातचीत भी कर सकते हैं।
हाँ, जैसे अब भारत आज़ाद हुआ ना सर, तब हमारे यहाँ अंग्रेजों के टाइम के ही अन्ना सीरीज चलती थी।
जी सर।
1950 से लेके 1956 तक हमारा अन्ना सीरीज चली, लेकिन बाद में हमारा पैसा चलना शुरू हो गया।
जी। जी।
हाँ, तो ये अन्ना सीरीज है ना, जो अन्ना बना, आप अन्ना देख रहे हैं, ये ये हमारे इंडियन है, लेकिन ये ब्रिटिश सीरीज ही चल रही थी उस टाइम।
हाँ, ब्रिटिश सीरीज ही चल रही थी।
बोले तो था तो इंडियन पैसा, लेकिन अन्ना सीरीज चला हुआ था।
हाँ। जी।
छप्पन के बाद हमारे फिर जैसे एक एक पैसा, दो पैसा, तीन पैसा, पाँच पैसा, दस पैसा, ये सारे आए फिर।
हम्म जी।
पाँच पैसा, दस पैसा, बीस पैसा, पच्चीस पैसा, पचास पैसा, एक रुपया।
बीस पैसा, पच्चीस पैसा। तो सर फिर बाद में ये आए तो हम वो रटी रटाई चीज ही बोलते थे, जैसे पच्चीस पैसे को अपन चार आना बोलते थे, पचास पैसे को आठ आना।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, वो बस वो चली आ रही।
जी।
तो जैसे ये है 1950 का एक रुपया है।
जी। मतलब देश आजाद होने के तीन साल बाद का एक रुपया ये आप देख रहे हैं।
हाँ, सबसे पहले ये बना था।
जी, और काफी बड़ा है सर।
हाँ, काफी बड़ा है, दस ग्राम का होता है ये।
जी जी जी।
और ये ब्रिटिश काल का एक रुपया है, उन्नीस सौ का बना हुआ, उन्हीं का है ये।
ये ब्रिटिश काल का। जी। तो दोस्तों देख सकते हैं सर ने बड़ा ही गजब का नायाब कलेक्शन कर रखा है और उम्मीद करते हैं कि आप हमारे भारत की प्राचीन मुद्राओं से परिचित हो चुके होंगे। वीडियो अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि अन्य लोगों तक भी इन चीजों का ज्ञान पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
आ, सर आपसे कोई इन चीजों के लिए कांटेक्ट करना चाहे तो कैसे कर सकता है सर?
कर सकते हैं सर, इजी है।
आप जी।
Seven two zero six eight four one eight nine eight, phone करें, कॉल करें।
जी जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जी, धन्यवाद।